साची काल सारे नूं सो सादी आज दी कहाणी है तर्ती हेटला बॉल्द जो के कुलवान सिंग वर्क द्वारा लिखी गई है इस विच कहाणी कार ने दूजे दे सुख लई आप दुख से सकन दी सदारन बंदे दी असदारन समर्था नूं विशे दे देन लिया सो किसान दा जीवन क्योंकि बहुत ही खेचल ते तकलीफ पर रहा हुंदा सो इस करके उस दी जड़ी सहन शीलता हूँ बाकिया न लो कि ते वदे रहा हुंदी सो कहाणी ये स्तरह हैं के ठठी खारा पिंड अम्रिस सर तो नेड़े ही सी पक्की सड़कते ते जिस मौज विच मान सिंग जा रहा सी ओस विच ते दूर दे पिंड वी नेड़े ही लग देने इस लईपा में शाम हो रही सी टांगे दे ठके होई कोडे दी चाल वी मठी हो रही सी ओस नो कोई चिंता नहीं सी मलग जड़ा मान सिंगा हो करम सिंग दे पेंड ठठी खारा जा रहा सी शाम हो रही सी कोड़ा भी बड़ी होली रफ़तार दे विच चल रहा सी पर उसनों किसे परकार दी कोई चिंता नहीं सी क्योंगी होता अपने दोस्त दे कर जा रहा सी मान सिंग चुटी ते आया हुया एक फौजी सी ठटी खारा उस दे यार करम सिंग दा पेंड सी जिनिया गुडिया यारिया फौज विच लग दियाने हो और किते नी लग दिया पहला ता हो दो में अपने रेजिमेंटल सेंटर विच इकठे रहे हुन एक बटालियन विच बर्मा फ्रंट तो लड रही सी करम सिंग पहला दा परती सी ते हुन हौलदारी करदा सी पर मान सिंग अजे मसा नाई की तक ही अपड़या सी करम सिंग बारे एक गल खास ए सी के उस दी जीव विच बड़ा रास सी मलवो बात मिठा बोलदा सी पिंड़ दे कई होर मुंड़े वी फौज विच सन जदो ओहो छुटी होंदे तब पिंड़ दे बंदया नाल उनांदी गल वाहिगरू जी की फते तो अग्ये ना टुटी पर जदो करम सिंग पिंड़ दा तखूते नौन वालें दिया पीड़ा वद जान दिया पाव करम सिंग इने मिठे सुबा दा सी के सारे योस दे नाल जड़ी गल बाता हो करना चौन दे सी स्याल दी अदी अदी रात लोक ठंडी हो रही दाने पुनन वाली पठी दे से कासरे बैठे करम सिंग दिया अंगला सोंदे रंदे पिछे रैजमेंट वेच उस दी राइफल दा निशाना बड़ा मशूर सी निशाना मारन दे मुकाबलयां वेच उस दी गोड़ी निशाने दे इस तरह ठीक विचकारो लंग दी जिमें आप हाथ नाल पड़के लंगाई गई हो गई होन लड़ाई वेच उस दे पके निशाने ने कई दूर लुके होए ते द्रखतां दे टाहन जहे दिस दे जपानी देगे सां इस तरह हो जपानी निशानचियां दियां गोड़ियां नाल मरे अपने आदमियां दे बदले चुकांदा ते अपनी पल्टन दा दिल ठंडा करता जिते मशीन गरना दियां गोलियां दियां वाचणाने सफल जान दियां ओथे करम सिंग दी एक गोली काम स्वार दिन दी सी पावो हो बहुत वदिया निशाने भास सी एक चंगा निशान ची सी पावे हुन करम सिंग दे हड कुछ पुराने हुन दे जान दी सान पर जदो जमनास्टिक दे डंडियां ते खेड़ा करदा तब एखनवालयानु इस तरहां लगदा जिमें उसनों कोई पूत चंबड़ गया होवे बेपामे करम सिंग्धी जड़ी उमरा हो वादी जा रही सी पर फिर भी जदों हो जमनास्टिक करदा सी तदे खनवालयानु इसनों पूत चंबड़ गया होवे पावोस्दा सरी जड़ा बहुत ज़्यादा लच्कीला सी इते लड़ाई वीच ते खेर सब कुछ बंद सी होर भी बहुत कुछ बंद सी कदे कसियां हो या वर्दियां पाके बैंड नाल प्रेड नहीं सी कीती कोई बजार नेड़े नहीं सी जथे मुफ्त पा सके कदे कोई पेंड़ दा इलाके दा बंदा नहीं मिल आसी इस करके जो दो मान सिंग दी छुटी दी वारी आई ता करम बड़ा उखा होया सी जो नूवी छुटी मिल जान दी ता दो में एक अठे ही छुटियां गुजार दे ते फिर एक अठे ही मुड़ां दे अमने सरों चुढ काना केडा दूर सी उन्हें चुढ काना जिड़ा है मान सिंग दा पेंड सी पनजा को हां दिवित नहीं सी पामे पहले नू मा जा ते दूसरे नू बाँ राख दे सान पामे पहला मुड कदीमा तो वस्या होया सी ते दूसरे नू चंगी तरा जाम के वस्या आजे थोड़ा ही चिर होया सी पर छुटी इना दिना विच बड़ी ओखी मिल दी सी माला जो दो लड़ाई दे दिन होंदे सी उदो छुटी बहुत ओखी मिल दी सी कदी कदी किसे किसे नू इस तरह लड़ाई विच बहादरी दे तक में कदी कदी ही किसे नू मिल दे मला लड़ाई जड़ी छुटी है उस दी तो लन बहादरी दे तक में अनल किती गई है तो जो तो मान सिंग पिछान वाँ दे फाजी ट्रक विच बैठन लगा ता अद्दा मेल मेरा भी हो जाएगा फिर अपने इलाके विचोस्दी दिल्चस्पी विदा उनली उस पुछा तू अगे कदी ओधर गयाएं के नहीं नहीं अंबर सारवे चोई लंगया हां परां ते कदी नहीं गया ओधर बड़े गुर्द्वारे ने तरन तरन खडूर सहाब गोईंदवाल सारी थाई मत्था टेक आमी नले साड़े करवे हो आए मैं चिठी पाद्यों होना नू तेसे करके अपनिया छुटिया मुकंदे निडे आज जो हो टांगेते चड़या करम सिंग दे पिंड जा रहा सी बापो जी मैं मान सिंगा चुहुड काने हो उसने करम सिंग दे करदी डोड़ी विच बैठे बाबे नू हथ जोड़ के कहा आओ जी जी आयानू आओ बैजाओ मान सिंग काले सुब आदा नहीं सी पर अपनी एस आओ पगत्ते उसनों बड़ी हरानी होई हो सागदा सी एह कोई उपरा आदमी होई तुसी करम सिंग दे बापो उसने चंगेरी मिलनी दी मान कार दे होई कहा आओ जी एह उदाई कारे उस मेरे बारे तुहानू कोई चिठी लिखी सी हाँ उस लिख्या सी पर तुसी आओगे साठे को रे ते बुड़ा उठके वेड़े वालनू तुर्पया मान सिंग जड़ा है जाहो जही मिलनी दिया सराक के आया सी ओहो जहा विभार उसनू नहीं मिलिया ते क्यों की करम सिंग ने उसनू कहा सी भी तेरे जान तो पहला हो उना नू चिठी जरूर पा देगा पर जो दो उना भी कर पहुंच दा है तो उसनू कोई बौता वदिया जहा नहीं लगदा सो होने इथे की हुंदा है के बुड़ा उठके वेड़े वालनू तौर्पया एक कटी नू उस खोल के एक किल्ले तो दूसरे किल्ले ते बदा फिर उस दे पिंडे ते हाथ फे रहा ते फिर उसनू अपना हाथ चटन लही दिता ते फिर अंदर जाके मान सिंग दे आउन दा पता दिता ते चाल याउन ली आख्या ते जिस तरह मुड जोडी विच आउन तो डर्दा होवी ओ फिर वेडे विच बदी कोडी कोल खलो गया ते उस दे अगे पई तूडी नू हिलाया खोर छोले ले आके विच पाई ते अखीर मुड के लोडी विच आगया बाबा हुन कुछ वदे रे अपने आप विच सी वो मान सिंग वाल ते सज्जे खबे भी चाक रहा सी मला असल विच की सी के उसनू मान सिंग नू देखके उसनू अपना पुत्तर याद आ गया सी ते अपने आपने आपनो काबू विच ले आणवास ते वो तरां-तरां दे यतन कर रहा सी कदे एक कटी नू खोल के दूसरे के ले दे बाज दा फिर किसे कोडी नू दाने पांदा मला मेन किया के हो अपने आपनो काबू विच ले आ रहा सी जस्वान सिंग कि थे वे मान सिंग नू पता सी करम सिंग दे निके प्रादाना जस्वान सिंग है हुने आ जानदाए चरी दी गड़ लेके मलो गड़ा लेके एने नू करम सिंग दी बेबे चा लेके आ गई बेबे जी सत्स्री काल मान सिंग ने हस्तियां खानाल बुड़ी वल वेख्या बुड़ी दे होंट कुछ कहन लई फरके पर कोई अखर ना बन सक्या मान सिंग ने चावाली गड़वी ते कॉली उस दे हत्थों पड़ लई ते हो वापस चली गई एहे मजाल किस तरह दे आदमी ने मान सिंग हैरान हो रहा सी अपने आप वे चोहो बड़ा तांग सी पर हून एहे कारा के वापस थोड़ा जा साकदा सी चलो एक रात रह के मुड़ चलांगे उस फैसला की था रात नू जो दो जस्वान सिंग आया ता इस रोनक विच गल्लां बातां कुछ खुलिया होन लगिया बड़ी मशूर होई है गोड़ी करम सिंग दी हो थे ब्रमा दी लड़ाई विच बास सोदे कोड़ा दबन दी देर हुन दी है अख दे फोर विच एक जपानी लेट जान दा है ते सानो तोर्दया पता वी नी लगदा कि उस लब कित हो लिया मान सिंग इथे रूक गया एस उमीद ते कि हो सारे बर्मा दी लड़ाई दियां बहुत सारी यां गल्ला पुछन गे उस दा अंदर गल्ला नाल पर रहा पया सी पर इथे दा कोई सुन दा ही नहीं सी कुछ चेरे सी तरह सुन रही फिर बुड़े ने जस्वान सिंग नो किहा अपनी बारी कदों ए पानी दी पर सो तिन वजे स्वेरे लगनी है तिन वजे दा ना सौन के मान सिंग ने फिर गल छेडी ओहो अपने यार दियां रज के गल्ला करनी है चौनदा सी होर गल ते गल करम सिंग पहर रात उठन तो ता बाच गया फौज विज स्वेरे उठन दा बड़ा आला से उनू सारियां तो पिछों उठदाई हो थे इस नालवी किसे दा उत्शान आ जा गया फिर रोटी आई उन्हा काफी उचेज कीता होया सी नाल नाल जस्वान तो नो रोटी खांदे नो पक्खा चाल रहा सी उस दा ही ख्याल कि हो उस वल ते आन नहीं दे रहे सन दिलो निकल गया रोटी खांदे खांदे करम सिंग दा निका जहा मुंडा तुरदा तुरदा मान सिंग दी मन्जी को ला गया जे ओहो होर किसे नाल करम सिंग दियां गला नहीं सी कर सकता ता ओदे मुंडे नाल ता कर सकता सीना मान सिंग ने उसनो कुछ छड़ चुख लया ओए अपने बापो को चलना ही जाना ही ता चल मेरे नाल बड़ा मी पैंदाई हो थे पाणी विच तो रहा फिरी मान सिंग दिये हे गल बापो नो सूल वांग चुभी आफ अड़ला मुंडे नो उदर रख रोटी ता खालें दिया करू अराम नाल बापो ने जड़ा तेज होके किया ते बेबे आके मुंडा चुके लेगी होनते कार्दी हवावे चमान सिंग नो साल एना उखा हो रहा सी इदर दा पैंडा मुंडा मुंडा के उस दा छेती-छेती मुडन नो जी कार्दा सी उस अपने अगले दिन दे चक्कर बारे पुछ गे चरंबी इथों तरन-तरन किन आए चार कौ पैंडाए टांगा मिल जान इस कार्दे मान सिंग राजी सी जस्वांत एड़ा कुट्या होया बंदा नहीं सी पर मान सिंग दे नाल तूर दिया ओवी कुछ कुट्याई गया जड़े जानू बंदे उनू राविच मिल दे उहो उना नू दुरों ही फते बुला के अगां तूर पैंदा पामे मान सिंग इसकिदा जी करदा सी के हो आप खलो के लोका नल गला बतां करे उसने किड़ा रोज रोज यस पासे ऑना सी करंसिंग ने ता बड़ा जास खटया ए फौज विच तू क्यो ना फौज विच गया मान उसने भी फिर गाल बदलन दा यतन की था चरियां कमाद किदे किदे हो गए ने अपने वाल एक चरी दी पहली कोलो लंगदे आंच जस्वांत ने गाल चलाई बंदे बंदे जिड़े खड़े ने परोस्दा दिले इस गाल विच नहीं सी ओते अपने यार्दियां गल्ला करनि चौनदा सी पेंड मुड के मान सिंग पिछा जान दियां सलाहां विच सी अमनी सरो राद दी गड़ी चाड़के हो स्वेर वेले फिर पेंड़ पड़ साकदा सी पामे आपो अपनी थाईं सार्या ने उसलिए काफी उचेज किती सी परोस्नों एस फेरे दा उमीदतों का ठी स्वाद आया सी इस वेले भी अंदर उसलिए चा त्यार हो रही सी डोड़ी विच ओहो एकलाई सी सामने गड़ी विच चोड़ा गाल विच लमकाई डाकिया तुरिया उंदा सी पहलों ता इस तरह लगा जिमें ओहो तुरदा तुरदा सिद्दा ही अग्ये लंग जावेग पर फिरो डोड़ी विच आके मनजीते बैठ गया कीले आयो लियाओ लिऊना कीए अहां पेंशन आयीये विचारे करम सिंग दी करम सिंग दी पेंशन करम सिंग मार्या गया बादशाहों सारा इलाका तरास तरास प्या करदाए ते तुसी उदे कार बैठे पुछ देओ करम सिंग मार्या गया है चिठी आया ते आज पंदरा दिन हो गया दो कुवार मान सिंग दा सा काड़ा जहा आया सिर्टे नक तो उतले इस हिसे दी एक मुठ जही मीटी गई ते फिर अखा राही पाने नुचड़ा नाल टिली होन लगी करम सिंग्दा का रंदर गया होया उदा पिता उदा निका जहा मुंडा उसनों रोन विच मदद दे रही सन बापू ने बारों ही डाकिया बैठा वेक समझ लिया सी के गल निकल गई है हुन पार चुकी फिरंदी कोई लोड नहीं सी अठा पैरांदा दबाटे ला होया ते अथरू वग तुरे दो में टेर चेर कोल कोल बैठे अपने आपनों होडा कर दे रहे फिर मांद सिंग बोलया तुसा मेंनू आँदेगी के उना दस्या एमें असा आख्या मुंडा चुटी आयाए इदी चुटी खराब ना होवे आपे चुटी खट काट के पल्टन विच जाएगा सुन लेगा फोजी नू चुटी प्यारी हों दिया जिननी करम सिंग नू प्यारी सी उननी ही तेनू हो उना सुगुंबाती हो बार दे पिंडान दे लोगतां साउन दे जाम पले उना नू ते थोड़ा आखवी बोता देस्ता हो पारसीं का लुकान विच रता कामियाब नहीं होई एमें बे स्वादी ही कीती मुर्दे होई मान सिंग ने माजे दे पेंड़ वेखे जिनना दा बाबा जाम पल सी इना दोड़े बचा लई के ले कोट उसरे होई सान थां थां मडियाँ ते समादा सान जेडियाँ पिछली पीडियाँ विच इना लोकान दी पारत ते तावा करन वाले नाल लडन मरंदियाँ कहानियाँ दस दियाँ सान इस करके बाबे दी सहन शक्तियनी वदी होई सी ओहो दूज्यानों होडा रखन लेई आप होर पार चुकना चौन्दा सी मान सिंग ने सुनया होया सी के एक तौल है जो अपने सेरां ते सारी तर्ती दा पार चुक के खड़ा रेंदा है उसनों इस तरह लगा जिमे करम सिंग दा पिता ही ओहो तौल सी जेड़ा पार थले दब्या होन पिछों भी लोकान दा पार चुकना चौन्दा सी सो इस परकार इस कहानी दे विच तर्ती हेटला जिड़ा बॉल्दा है ओहो बाबे नू कहा गया सो बाबे दी जड़ी सहन शक्तिया हो बहुत जादा प्रबल है सो कहानी दे अनुसार सानू भी अपने अंदर अजहे गुण पैदा करने चाहिदे हन के पामे हालात कहो जहेवी होन सानू अनन दा डट के मुकाबला करना चाहिदा है